मैं आपको एक बात ऐसी कहता हूं जो थोड़ी सी हटकर है लेकिन आपको समझाने में मदद करें भारत में हजारों साल की जो सब्विता है गिलास नहीं है ये गिलास जो है ना विदेशी है गिलास भारत का नहीं है ये गिलास जो है ना यूरोप से आया और यूरोप में पुर्तगाल से आया ये पुर्तगाली जब हमारे देश में घुस गए तब से गिलास में हम फस गए गिलास अपना नहीं है लोटा है लोटा लोटा और गिलास का अंतराफ लोटा है और लोटा कभी भी एक रेखिय नहीं होता वो ऐसे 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 होता है तो बागवटी जी कहते हैं कि जो बरतन एक रेखिय हैं उनका त्याज जिकरें वो हैं नहीं अच्छे काम के नहीं हैं तो गिलास का पानी पीना अच्छा नहीं माना जाता है तो लोटे का पानी पीना अच्छा माना जाता है अब आप बोलेंगे जी क्या फरक है फरक सीधा सा है पानी के बारे में मैं बता चुका हूँ पानी को जहां धारन किया जाए वैसे गुण उसमें आते हैं पानी अपने गुण कुछ नहीं है जहां दे दो वो ही गुण हो जाते हैं दही में मिला दो तो चाच में बन गया वो दही का गुण ले लेगा पानी खतम हो गया दूद में मिलाया तो दूद का गुण तो लोटे में पानी जो रखा तो पात्र का गुण आएगा लोटे का अब लोटे का गुण क्या लोटा गोल है ना गोल है ना और आप थोड़ा गणित अगर समझते हैं और विज्ञान समझते हैं तो हर गोल चीज का सर्फेस टेंशन कम रहता है हर गोल चीज का सर्फेस टेंशन कम रहता है क्योंकि सर्फेस एरिया कम होता है हर गोल चीज का चूंकि सर्फेस ए सर्फेस टेंशन कम है तो जो पानी उसमें है उसका भी सर्फेस टेंशन कम है तो कम सर्फेस टेंशन का पानी ही आपके लिए सबसे ज़्यादा उप्योगी है अगर सर्फेस टेंशन बढ़ा हुआ पानी आप पिएंगे तो बहुत तकलिफ करने वाला है सर्फेस टेंशन बढ कुवे का पानी कुवा गोल है ना सबसे अच्छा ये सारे साधुसंद कुवे का ही पानी पीते हैं आप जानते हैं ना मिले तो बिहार कर जाते हैं जहां कुवा मिलेगा वहां पिएंगे देखा है ना आपने साधुसंद वो कुवे का पानी उनके लिए सरुश्रेष्ट है क् कि कुवां गोल है कुवें की सर्कंफरेंस कम है और सर्फिस एरिया कम है इसलिए सर्फिस टेंशन कम है और सर्फिस टेंशन कम होने से क्या होता है पानी का एक गुण बहुत लंबे समय तक जीवी तर पानी का सबसे बड़ा गुण है सफाई करना अब आपके लिए वो गुण तेंशन कम बाला पानी आप पी रहें तो अगर सर्फिस टेंशन बढ़ा हुआ पानी है तो ये कच्रा बाहर नहीं निकालेगा मैं इसको एक दूसरे तरह से समझाता हूँ कॉम्प्लिकेशन है लेकिन सरल समझा रहा हूँ आप एक सबी वस्तूओं में सबसे कम है तो जैसे δूभ आपने अपलाई किया नोई इस तवचा के सर्फिस टेंशन को कम कर दिया क्योंकि यो वस्तू का जो गुण है दूसरे पर लगाओं तो ही आएगा तो यहां दूद ने सर्फिस टेंशन कम किया तो तवचा थोड़ी सी खुल गई और तवचा खुली तो अंदर का कच्रा बाहर निकल गया यही क्रिया पानी करता है पेट में यही से आपने पेट में पानी डाला बड़ी आथ और छोटी आथ का सर्फिस टेंशन इ क्योंकि तनाव बढ़ेगा तनाव बढ़ते समय चीज सिकुडती है तनाव कम होते समय चीज खुलती है तनाव बढ़ेगा तो सारा कच्रा आतों में अंदर बंद हो जाएगा अब यही आपको मूल व्याद बवासीर बगंदर सब करेगा इसलिए सर्फिस टेंशन कम वाला ही पानी पीना लोटे का पानी सबसे अच्छा माना जाता है गोल कोई भी वस्तु आपके घर में है उसमें रखा हुआ पानी पीना सबसे अच्छा माना जाता है तो गोल कुए का पानी है तो बहुत अच्छा है गोल तालाब का पानी हो तालाब भी गोल होते हैं ना तो गोल तालाब का पानी बहुत अच्छा गोल कुए का पानी बहुत अच्छा तालाब से चोटी एक पोकर होती है पोकर अगर पोकर गोल है तो उसका पानी बहुत अच्छा नदी के पानी की तुलना में हमेशा कुए का पान लोटे का लोटे जैसी कोई भी गोल चीज है तो अच्छा अब आप इसको प्रकरती में भी महसूस करेंगे बारिश का पानी गोल होके नीचे आता है मनें बूंदें सब गोल हैं क्योंकि उनका सर्फिस सेंशन हमेशा कम है तो यह विशलेशन लंबा चला जाएगा लेकिन मैं यहां जो आपको याद दिला दिया वो यह कि पानी पी रहे हैं तो गिलास में ना ज्यादा अच्छा है लोटे में पीएं तो लोटे वापस लाएं घर में लोटे ही निकल गए अब गिलास गुज गए और लोटे निकले ना तो लाखों कारीगरों की जिंदगी खतम हो कि नहीं कसेरे खतम हो गए गाउं गाउं में कसेरा सब्द समझते हैं वो ठोक पीट के लोटा बनाने वाले आदमी को कसेरा कहते हैं वो पीतल के लोटे बनाते थे कांसे के लोटे बनाते थे सम मर गए विचारे हमारे गिलास के चक्कर में तो बाग बट्टी जी को अगर मा पानी कभी न पिये और इस थंडे पानी का यहां पर भी एक विशलेशन में नया दे दूँ आपको कि हर थंडे पानी का सर्फेस टेंशन बढ़ा हुआ होता है हर थंडे पानी का सर्फेस टेंशन बढ़ा हुआ होता है और हर गुनकुने पानी का सर्फेस टेंशन कम होता है औ तो पेट को ठंडा करने की वो कोशिश करेगा, पेट ठंडा हुआ, तो सारे ओर्गन्स ठंडे हो सकते हैं, और आप मर सकते हैं, तो पानी को पेट गरम करेगा, फिर आप ये जान लीजे, और पेट पानी को गरम करेगा, तो अत्रिक तूर्जा लगेगी उसको, और वो बलड मैंसे ही आएगी तो सारा ब्लड पेट की तरफ दोडेगा और बार बार आप थंडा पानी पी रहे हैं दिन में 8-10 बार तो हर बार बलड को पेटiquement भागना ही पड़ेगा तो brain को blood कम होगा heart को blood कम होगा organs को blood कम होगा तो वो कमशोरी आनेहीं वाली है और टेटेक आ सकता है, ब्रेन हेमरेज हो सकता है, क्योंकि कोई भी ओर्गन को ब्लड कभी भी कम नहीं पढ़ना चाहिए, तभी आप दुरुस्त रहने वाले हैं, इसलिए ठंडा पानी गलती से भी ना पियें, तो हमेशा कैसा पानी पियें, गुन-गुना पियें, एक समय के लि शुद्ध पानी को करने वाली दूसरी कोई वस्तु दुनिया में नहीं, तो ये, अब थोड़ा आगे चलें, आगे चलें वो ये कि खाना जब भी खाएं, आपके लिए नियम है, इस्टेंडिंग पोजीशन माने खड़े होके कभी न खाएं, हमेशा बैठके खाएं, बहुत आवश्यक है आपके लिए, कि दो विरोधी वस्तुएं साथ में कभी न खाएं, आप जेन हैं तो आपको तो सब अच्छे से समस्ता, भक्ष और अभक्ष का ग्यान सभी सादू महराज देते हैं, सादवी जी देते, दूसरे लोगों के लिए कह दूँ, दूद और दही की प्रकरती एकदम अलग है, दूद कुछ और काम करता है, दही बिलकुल अलग काम, तो दूद दही साथ में न खाएं, दूद और दही की बनाई हुई कोई भी वस्तु साथ में न खाएं, खीर खा रहे हैं तो दूद की है, तो कड़ी नहीं खा सकते, कड़ी खा रहे तो भी चलेगा गुड़ क्हाएं अच्छा ये बड़ी विचित रिस्तिती है गुड़ और घी साथ में जरूर खाएं शहदगी साथ में ना गुड़ को बहतर तरीके से अगर खाना चाते हैं गुड़ तो वैसे ही सबसे बहतरीन चीज़ है दुनिया की लेकिन और बहतर बनाना चाते हैं तो उसमें जरूर घी मिलाके खाए तो गुड़ घी चलता है शहद घी नहीं कभी भी इसी तरह का एक नियम है कि जैक फ्रूट माने फनस कटहल दूद के साथ सबसे खतरनाक है और मैंने का खटे फल जितने भी हैं संत्रा है मुसम्मी है वगरा वगरा ये दूद के साथ बिलकुल नहीं चल सकते एक ही फल है बागबटे जी कह रहे हैं जो खटा भी है और दूद के साथ जरूर खाएं वो आवला है आवला ये जरूर दूद के साथ खाएं इसके आगे का एक नियम है वो दूदल वाला एक नियम तो बताई दिया दुएदल और दही ना खाएं, और मजबूरी है कोई खाने की तो दही को गरम करें माने बगारें ताènciaर उसकी गरम करें फिर आप खाएं नहीं तो नहीं खाएं तो अच्छा है दुएदल खा रहे हैं तो एक डेड़ घंटे बाद दही खाएं चाच अगर खा रहे हैं दोईदल के साथ तो एकाद घंटे के बाद पी लें और अगर पीनी ही है तुरंट प्यास नहीं रुक रही है तो चाच को बगा रहे मने उसमें अजवाइन हो थोड़ा जीरा हो, हींग हो उसका छोक लगाएं तो उसकी तासीर बदलती है तो आप ले सकते